अवस्कार और आप देखें पलपल इस समय एक बड़ी खबर आ रही है पाकिस्तान का आरोप है कि भारतिय वाईयो सेना ने लांगी है एलो सी पाकिस्तान ने आरोप लगाया है कि भारतिय वाईयो सेना ने लो सी का उलंगन किया है पाकिस्तानी सेना के प्रवरता ने सुबह ट्वीट कर भारत पर यह आरोप लगाया पाकिस्तान सेना ने दावा किया है कि इस हमले में कोई हताहत नहीं हुआ है अब ऐसी खबरें भी आ भारतियों वायू सेना ने पीयों के में आतंकियों के कई ठीकाने नेस्तान अवबूद किये हैं। यहां तक की कहा जा रहा है कि एक बड़ी सर्जीकल स्टाइक भारतियों वायू सेना ने की है। गुषपेट की है। अब ऐसी खबरें भी आ रही है कि पुल्वामा आतंकि हमले के बारा दिन बाद भारतियों वायू सेना के पाग वाले कबजे में कश्मीर जो आता है उसमें आतंकि ठीकानों पर बड़ी कारवाई की खबरें इस समय आ रही है। और इस समय जो सुत्रों के अनुसार पता चल रही है वो है भारत ने पाकिस्तान पर फिर से सर्जिकल स्ट्राइक की है। पी ओके में एक हजार किलोग्राम के बम गिराने की खबरें ही समय आ रही है। भारत पर सीमा के उलंगन का भी आरोप लगाया जा रहा है। ट्वीट के बाद में गवफूर ने एक और ट्वीट किया है। अलगि उन्होंने इसमें लिखा है कि भारत्यावाईउसेना के मुझबफराबाद सेक्टर में गुषपेट की कोशिश की थी। उन्होंने आगे लिखा है कि बाकिस्तानी सेना द्वारा ठीक समय पर प्राभावी जवाब दिया गया है। वहीं दूसरी और उन्होंने जानकारी दी है कि घटना में किसी किया नुकसान नहीं हुए, कोई हताहत नहीं हुए, हाला कि भारतिय वाई उसायना की और से इस पर कोई प्रतिकरी आभी तक नहीं आई है गोरतलब है कि पलवामा हमले के बाद में दोनों देशों के बीच में रिष्टे तल्की योगर्ट बढ़ी है पने रही है हमारे साथ पलपल की पूरी ख़बरें आप देखते रहिए, हम आपको हर ताजा ख़बर इससे संबंदी बताते रहेंगे आप देख रहे हैं पलपल की वी सेस रिपोर्ट पलते डापी ख़बरें णिस्टनी है कर दो कर दो कर दो प्रेवार्चर्फ से ध्रेवार्च सेय्हें सेयुकि लिए प्रेव 2